हेलो बच्चों, इस यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। नीट 2024 में पूछा गया प्रश्न, यदि एक सरल लोलक में गोलक का द्रव्यमान उसके मूल द्रव्यमान से तीन गुना कर दिया जाए तथा इसकी प्रारंभिक लंबाई आधी कर दी जाए तो दोलन का नया आवर्तकाल प्रारंभिक आवर्तकाल का एक्स बटे दो गुना हो जाता है, तब एक्स का मान क्या होगा? तो यहाँ पर दिया हुआ है कि एक सरल लोलक है जो एल लंबाई के धागे से लटका हुआ है, इसका द्रव्यमान एम है। दूसरी कंडीशन में क्या है, इसी सरल लोलक की जो लंबाई है वो तो आधी कर दी जाती है एल बटे दो, लेकिन इसका जो मास है वो तीन गुना कर दिया गया है। तो इस कंडीशन में हमारे पास आवर्तकाल होगा टी बराबर पहली कंडीशन में टू पाई अंडर एल बटे जी, और दूसरी कंडीशन में आवर्तकाल टी डैश हो जाएगा टू पाई एल, यहाँ पर एल बटे दो है और जी जो है जी है, क्योंकि यहाँ पर टी जो है एम पर निर्भर नहीं करता, एम पर मास पर या द्रव्यमान पर निर्भर नहीं निर्भर नहीं करता, तो मास के बढ़ाने या घटाने से आवर्तकाल पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो यहाँ क्या करेंगे हम, टी डैश बराबर टू पाई, तो यहाँ से एल बाई टू आएगा, यानी ये एल बटे टू जी हो जाएगा, और टू पाई ये अंडू टू को हम निकाल लेंगे बाहर, अंडू एल बटे जी, टू पाई अंडू एल बटे जी ये मेरे पास हो जाएगा टी, टी बटे रूट टू, तो टी डैश बराबर हो जाएगा टी बटे रूट टू। तो यहाँ पर दिया हुआ है नया आवर्तकाल, दोलन का नया आवर्तकाल प्रारंभिक आवर्तकाल का एक्स बटे दो गुना हो जाता है, तो जो नया आवर्तकाल है वो एक्स बटे दो गुना हो जाता है पुराने नए आवर्तकाल का, पुराना पुराना आवर्तकाल नए आवर्तकाल का एक्स बटे दो गुना हो जाता है। तो यहाँ पर वैल्यू रख देंगे हम ये टी बाई टू की, टी बटे अंडर टू रख देंगे और एक्स बटे टू रख देंगे, यहाँ टी, टी से टी कट गया और इसको कैंची का गुणा कर देंगे तो दो बटे अंडर दो आ जाएगा एक्स का मान, और यहाँ पर अंडर दो को हम लिख सकते हैं, दो को लिख सकते हैं अंडर दो गुणा अंडर दो बटे अंडर दो नीचे है ही, तो इस तरह से एक्स का मान आ गया अंडर टू, तो अंडर टू एक्स का मान है जो कि ऑप्शन डी में दिया हुआ है। तो बच्चों इस तरह से हमने इस प्रश्न को हल किया, आशा करता हूँ आपको समझ में आया होगा। अगर वीडियो पसंद है तो कृपया लाइक जरूर करें, चैनल को शेयर एवं सब्सक्राइब भी कर लें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।